चलो तो आज है मेरे पास ये अमरूद और ये अमरूद को तो हम ऐसे ही खाने वाले नहीं हैं क्योंकि ऐसे ही तो थोड़ा सा बोरिंग लगता है मुझे। तो आज हमें ना इसको एक ट्विस्ट देने वाले हैं। ट्विस्ट तो नहीं है लेकिन थोड़ा सा चटपटा बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने एक ले लिया है अमरूद और उसके कर दिए छोटे छोटे पीसेस। और अब उसके ऊपर डाला है मैंने जलजीरा पाउडर, ये यहाँ पे मेरे पास है ड्राई मैंगो यानी आमचूर पाउडर, और ये ले लिया है मैंने ब्लैक पेपर यानी आ, क्या बोलते हैं उसको, काली मिर्च, काली मिर्च का पाउडर, हाँ ये काली मिर्च पता नहीं क्या बोलते हैं। फिर मैंने डाला भुना हुआ जीरा और फिर डाला थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और ऊपर से डाला थोड़ा सा नमक, ठीक है। अभी ये सब डालने के बाद इसको मैं ढक्कन लगा दूंगी, उसको बंद कर दूंगी और उसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, ठीक है। तो अब मिक्स होने के बाद देखो ये हो गया है, सब मसाला उसके ऊपर चढ़ गया है, मिक्स हो गया है। और अब लास्ट में ये उसके ऊपर जाने वाला है नींबू का रस थोड़ा सा, क्योंकि इसको और मैं चटपटा बनाना चाहती थी तो मैंने थोड़ा सा डाला है नींबू, क्योंकि ये जो मेरे पास जामफल था ना, सॉरी जामफल नहीं, हाँ गुजराती में तो जामफल ही बोलते हैं लेकिन हिंदी में बोलते हैं अमरूद, तो वो है ना थोड़ा सा स्वीट, थोड़ा नहीं बहुत ही स्वीट है मेरे पास जो है ना अभी, तो स्वीट था इसलिए मुझे लगा कि थोड़ा सा मैं ऊपर नींबू डालूंगी ना तो उस थोड़ा चटपटा स्वीट एंड थोड़ा सा सौर ऐसे मस्त खट्टा मीठा बन जाएगा। तो थोड़ा सा नींबू डाला तो वाह क्या बात है, बहुत ही अच्छा बना था ये। आप घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। और ये देखो मैंने किया ना टूथपिक से खाया तो रुद्र भी मुझे कॉपी करना था मेरी, तो बस <laughs> वो भी स्टार्ट हो गया टूथपिक लेके, तो उसको भी बहुत ही मज़ा आया। उसको थोड़ा सा स्पाइसी लगा, थोड़ा तीखा लगा, लेकिन ठीक है। ओके, वीडियो अच्छा लगा तो please like कर देना एंड चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब। Okay guys, bye.